सबसे पहले बात करते हैं हम Swift sports की। तो ये जो वेरिएंट है ये कंफर्म है कि इंडिया में आने वाला है अप्रैल के आसपास। अब बात करते हैं आपको यहाँ पर क्या मिलेगा। तो सबसे पहले जो एक्सटीरियर है वो आपको सेम टू सेम ऐसा ही मिलेगा, मतलब जो इसकी बाहर से डिज़ाइन और लुक है वो आपको सेम टू सेम ऐसा ही मिलेगा। केवल जो चेंजेस मिलेंगे वो आपको कलर स्कीम में मिलेंगे। यहाँ पर शायद आपको मुश्किल से येलो, ऑरेंज और ये सारे कलर देखने के लिए मिले। और जो इसका अलॉय व्हील साइज़ है वो आपको 17 इंचेस का ना होकर के 16 इंचेस का देखने के लिए मिलेगा। और जो इसका एग्जॉस्ट है यानी जो इसका साइलेंसर है वो इसमें आपके दो ओपनिंग दिखाई गई हैं, लेकिन वो आपको दो ओपनिंग ना होकर के सिंगल ही ओपनिंग देखने के लिए मिलेगी। इसके अलावा कार की जो लंबाई चौड़ाई है वो आपको सेम टू सेम जो अभी देखने के लिए मिलती है वही मिलने वाली है, एग्जैक्ट कोई भी चेंज नहीं मिलेगा। और अब बात करते हैं इसके इंटीरियर की। तो इंटीरियर में आपको यहाँ पर नॉर्मली रेड इंसर्ट देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि आपको सामने दिखाई दे रहे होंगे। बाकी फीचर्स के मामले में इसमें 360 camera, cruise control, D shape steering wheel और ऐसा मतलब जो सीट्स हैं इसकी वो फुली इस टाइप की बकेट सीट्स आपको मतलब सेमी बकेट सीट्स आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होती है। तो इनसे थोड़ा सा ज़्यादा कुशनी आपको देखने के लिए मिलेंगी क्योंकि इनके जो टारगेट बायर होंगे वो केवल और केवल स्पोर्ट्स लवर नहीं होंगे, इसमें आपके नॉर्मल लोग भी होते हैं, जो लोग जिन्हें कभी कभी कीड़ा काटता है मतलब एकदम फुल रॉकेट बनाने का, वो लोग भी इस कार को लेने वाले हैं। तो इसीलिए इसकी जो सीट्स हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा कुशन वाली रहेंगी। और अगर वीडियो आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को प्यार दिखाएं और सपोर्ट्स मतलब सब्सक्राइब करें, सपोर्ट कह रहा हूँ, चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट भी करें, हाँ सब्सक्राइब करें। और बहुत ज़्यादा अच्छी वीडियो लग रही है तो thanks button पर क्लिक करके हमें अपना प्यार ज़रूर दें। और बात करें इसके अगर हम इंजन की, तो इसमें आपको 1.4 लीटर का बूस्टर जेट इंजन देखने के लिए मिलता है जो कि प्रोड्यूस करेगा आपकी 230 न्यूटन मीटर का मैसिव टॉर्क। और इसमें आपको छः गियर देखने के लिए मिलते हैं। हालांकि अभी मुझे पावर का एग्जैक्ट नहीं पता है, काफ़ी जगह देखने पर भी नहीं पता चला। और अब बात कर लेते हैं इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ की, जिसके लिए मारुति हमेशा से बदनाम रही है, सेफ्टी और मतलब जो इसकी एन कैप रेटिंग है। तो देखिए इसका भी एन कैप में तो अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है, बट एशियन एन कैप में इस कार को फाइव स्टार रेटिंग मिली है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, फाइव स्टार रेटिंग इस कार को मिली है। और इसमें आपके सिक्स एयरबैग देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही इसमें जो वेट मिलता है वो अभी एग्जिस्टिंग स्विफ्ट से काफ़ी ज़्यादा मिलता है, लगभग सेवेंटी के जीज़ का वेट बढ़ाया गया है, मतलब नाइन सेवेंटी किलो इसका वजन कर दिया गया है। और जो अभी वाली स्विफ्ट है उसका लगभग 875 से 905 किलो वजन है, तो वजन इसका काफ़ी बढ़ा दिया गया है। तो आप उम्मीद कर सकते हैं ये उससे तो कहीं ज़्यादा बेटर चलेगी, ठीक है। और अब बात करते हैं इसके प्राइस की। तो ये जो दोनों गाड़ियां आप मेरे सामने देख रहे हैं, ये एक है नॉर्मल वाला मॉडल और एक है हमारा स्पोर्ट्स। और ये दोनों गाड़ियां मैंने न्यूजीलैंड की साइड से उठाई हैं। और अगर हम यहाँ पर प्राइस डिफरेंस देखते हैं तो दोनों गाड़ियों में लगभग एट थाउजेंड न्यूजीलैंड डॉलर का पड़ रहा है।
तो अगर हम इन्हें इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करते हैं तो इसकी जो कीमत है वो लगभग चार लाख रुपए का डिफरेंस आ रहा है दोनों गाड़ियों में। तो आप जानते ही हैं कि इंडिया में जो अभी स्विफ्ट का एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है वो लगभग छः लाख रुपए है। तो अभी ये फ़िलहाल जो Swift sports है वो अगर इंडिया में लॉन्च होती है तो इसका जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं दस लाख रुपए के आसपास आपको देखने के मिल मतलब देखने के लिए मिलेगा। तो आप मोटा मोटा यही मान के चलें कि लगभग इसका जो एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है Swift sports का, वो लगभग 10 लाख रुपए के आसपास रहने वाला है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है और इसकी जो लॉन्चिंग है वो आपको अप्रैल के बाद ही कहीं देखने के लिए मिलेगी। और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट दें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर और भी ज़्यादा पसंद आता है तो आप thanks button पर क्लिक करके हम अपना प्यार दे सकते हैं। और चैनल विजिट करना ना भूलें क्योंकि ऐसा बहुत सारा कंटेंट हो सकता है जो आप ढूंढ रहे हैं वो आपको मेरे चैनल पर मिल जाए। बुलेट से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी अच्छी लगेंगी। एक सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा वीडियो में अगर कोई गलती हो जाती है या कोई भी क्वेरी आपकी रह जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो ठीक है, वीडियो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।